नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका यादव आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल target with Priyanka पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो है वो हिंदी भाषा के विकास में जो है बोलियों के क्षेत्र और उपबोलियों के बारे में डिस्कशन कर रहे थे और लास्ट वीडियो में हमने जो है इसका 50 परसेंट पार्ट कवर कर लिया था और जो 50 परसेंट पार्ट है वो हम आज इसका कवर कर लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, हमारी वीडियो पर आप प्लीज़ अंत तक बने रहिए और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको जो है हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक पर। तो दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि हम बोलियों के क्षेत्र और उपबोलियों के बारे में पढ़ रहे थे, तो आइए जान लेते हैं जो हमारी मेवाती है वह कहाँ बोली जाती है। आ, तो जो मेवाती है वह उत्तरी राजस्थानी में बोली जाती है। कहाँ पर दोस्तों? उत्तरी राजस्थानी में। जैसे कि इनके क्षेत्र क्या है बोलने के, अलवर हो गया, गुड़गांव हो गया आदि लगते क्षेत्रों में, यानी कि हमारा जो अलवर और गुड़गांव है, हमारे जो अलवर और गुड़गांव है उनके आसपास के जो क्षेत्र हैं, इनसे आसपास का जो एरिया लगा हुआ है वहाँ पर जो है वह हमारी मेवाती भाषा बोली जाती है। इसकी उपबोली है अहीरवाटी। कौन सा है दोस्तों? अहीरवाटी। नाम याद रख लीजिएगा दोस्तों, अहीरवाटी। एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, मेवाती जो है वह उत्तरी राजस्थानी में आती है, जो कि अलवर और गुड़गांव के पास के जो एरिया है वहाँ पर बोली जाती है। इसकी जो उपबोली है वो है अहीरवाटी। क्या है दोस्तों? अहीरवाटी। यहाँ पर हमारी मेवाती बोली कंप्लीट होती है। अब आती है हमारी जयपुरी। जयपुरी कहाँ पर बोली जाती है दोस्तों? पूर्वी राजस्थानी। जयपुरी कहाँ पर है? पूर्वी राजस्थानी में आती है। अगर आपसे पूछा जाए जयपुरी का अन्य नाम क्या है तो अन्य नाम है डूडाणी। क्या है दोस्तों? ढूढ़ाणी। क्या पढ़ेंगे हम इसे? ढूढ़ाणी पढ़ेंगे। थोड़ा अटपटा सा है बट कोई बात नहीं दोस्तों, एक ही अन्य नाम है तो आपको अच्छे से इजीली याद हो जाएगा अगर आप दो से तीन बार इसे पढ़ लेंगे। जैसा कि हमने आपको कल भी बताया था कि अगर आप चीज़ें दो से तीन बार रिपीट करेंगे और हमारी वीडियो को जो है वो आप दो से तीन बार देख लेंगे तो आपका जो है वह आपको लर्न करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली है दोस्तों। तो यहाँ पर जो है वो हमारी जयपुरी कहाँ पर है? पूर्वी राजस्थानी में है। तो इसका अन्य नाम क्या है? ढूंढाणी। इसकी जो उपबोलियाँ हैं वो कौन सी है? राजवाटी, किशनगढ़ी और हड़ौती। कौन सी है दोस्तों? राजवाटी, किशनगढ़ी और हड़ौती। इसकी तीन उपबोलियाँ हैं। और आपसे पूछा जाए जय जयपुरी भाषा की ऑप्शन में आ जाए कि कौन सी उपबोली है, अगर इनमें से कोई एक भी आ जाए तो आपका टिक इन्हीं में से एक होना चाहिए। आइए एक बार फिर से इसको समझ लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है जयपुरी पूर्वी राजस्थानी में आती है, अन्य नाम है ढूंढाणी और इसका जो उपबोली है वो है राजबाटी, किशनगढ़ी और हड़ौती आदि। इसकी जो है वो उपबोलियाँ मानी गई हैं। अब हमारी दक्षिणी राजस्थानी यानी मालवी, मालवी जो है वो दक्षिणी राजस्थानी में है।
यह कहाँ पर है? राजस्थान व मध्य प्रदेश के क्षेत्र में। यह कहाँ पर बोली जाती है? राजस्थान का जो क्षेत्र होता है या फिर मध्य प्रदेश का जो क्षेत्र आता है वहाँ पर हमारी दक्षिणी राजस्थानी यानी कि मालवी भाषा जो है वह बोली जाती है। इसकी उपबोलियाँ जान लेते हैं। इसकी उपबोलियाँ जो है हमारी दोस्तों सौंदाबाड़ी, मंदसीरी, डंगरी, निमाड़ी, उमठवाही। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, सौंदाबाड़ी, मंदशीरी, डंगरी, निमाड़ी और उमटबाही। अब दोस्तों इसे आप दो दो का ग्रुप बना के याद करिए। जैसे आपने कर लिया सौदाबाड़ी मंदशीरी, आप इसको तीन चार बार फिर से पढ़िए, सौदाबाड़ी मंद मंदसीरी, सौदाबाड़ी मंद मंदसीरी, और आफ्टर दैट आप उसे अपनी आइज क्लोज करके और फिर तीन बार और पढ़िए। जैसे ही आपको यह दो का ग्रुप लर्न हो जाता है फिर आप पढ़िए डंगरी और निमाणी, इसको भी इसी प्रकार तीन बार पढ़िए, डंगरी निमाणी, डंगरी निमाणी और डंगरी निमाणी, और धीरे धीरे यह आपके माइंड में होता जाएगा। तो दो दो का पेयर में आपने यह चार याद कर ली, बची आपकी है उमटवाही, तो उमटवाही को एक बार और देख लीजिए। उमटवाही तो जो हो गया, यहाँ पर आपकी जो है वह है मालवी की जो है वो, वो बोलियाँ कंप्लीट हो जाती हैं। अब आइए दोस्तों अब आते हैं पहाड़ी हिंदी पर। पहाड़ी हिंदी पर आते हैं। यह कहाँ से है? यह खस अपभ्रंश से विकसित हुई है। किस अपभ्रंश से? यह खस अपभ्रंश से विकसित मानी जाती है पहाड़ी हिंदी। यह दो होती है, कुमाऊनी और गढ़वाली। कैसी कैसी किसमें डिवाइड होती है? कुमाऊनी और गढ़वाली। और यह कहाँ पर बोली जाती है? यह हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के एरिया में जो है वह बोली जाती हैं। एक बार फिर से देख लेते हैं, पहाड़ी हिंदी खस अपभ्रंश से विकसित है। किस, यह दो पार्ट में डिवाइड है, कुमाऊनी और गढ़वाली। और यह कुमाऊनी और गढ़वाली कहाँ पर है? यह मध्य हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के एरिया में बोली जाने वाली भाषाएं हैं। अब देख लेते हैं हमारी बिहारी हिंदी। बिहारी हिंदी किससे विकसित है? यह जो है वह है मागधी अपभ्रंश से विकसित है। बिहारी हिंदी अगर आपसे पूछ लिया जाए दोस्तों कि यह कहाँ से विकसित है, तो आपका आंसर होना चाहिए दोस्तों कि हमारी जो बिहारी हिंदी है वह मागधी अपभ्रंश से विकसित मानी गई है। इसकी जो उपबोलियां हैं बिहारी हिंदी की वह भोजपुरी, मगही और मैथिली। कौन कौन सी दोस्तों? भोजपुरी, मगही और मैथिली इसकी उपबोलियां मानी गई हैं। एक बार फिर से देख लेते हैं, बिहारी हिंदी जो है वह किस अपभ्रंश से विकसित है? तो वह मागधी अपभ्रंश से विकसित मानी गई है। इसकी जो उपबोलियां हैं वो कौन कौन सी हैं? भोजपुरी, मगही और मैथिली। बिहारी हिंदी की तीन उपबोलियां हैं, भोजपुरी, मगही, मैथिली। यहाँ पर जो है हमारी बिहारी हिंदी कंप्लीट होती है। अब आइए इसमें जो हमारी भोजपुरी है उसके बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पर भोजपुरी हिंदी दी गई है, भोजपुरी हिंदी बारे में देखते हैं हम दोस्तों। यहाँ पर यहाँ पर दिया गया है हिंदी का सबसे अधिक बोले जाने वाली बोली भोजपुरी है। अगर आपसे कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि हिंदी भाषा में जो सबसे अधिक बोली जाने वाली बोली है वह कौन सी है, तो आपका आंसर होना चाहिए दोस्तों भोजपुरी। भोजपुरी जो है वह हिंदी में सबसे अधिक जो बोले जाने वाली भाषाओं में से एक है दोस्तों। इसके जो क्षेत्र है वह देख लेते हैं। भोजपुरी जो है वो बनारस में बोली जाती है, जौनपुर में बोली जाती है, गाजीपुर में बोली जाती है, आजमगढ़ का एरिया हो गया, मऊ हो गया, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, बस्ती, शाहाबाद, चंपारण और सारण, इन सब एरियाओं में जो है हमारी भोजपुरी हिंदी बोली जाती है। यह क्षेत्र इसलिए ज़्यादा है क्योंकि यह जो है हमारे काफ़ी क्षेत्रों में बोली जाती है, इसलिए यही वजह है कि यह हमारी हिंदी भाषा में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है।
एक बार फिर से देख लेते हैं क्षेत्र कौन कौन से हैं दोस्तों। पेयर बनाकर लर्न कीजिए, तीन तीन के पेयर बना लीजिए। आप पहले आप लर्न कीजिए बनारस मेनपुर गाजीपुर, बनारस जौनपुर गाजीपुर, बनारस जौनपुर गाजीपुर। जब आपको बनारस जौनपुर गाजीपुर लर्न हो जाए उसके बाद नेक्स्ट पर आइए आजमगढ़ मऊ बलिया, आजमगढ़ मऊ बलिया, आजमगढ़ मऊ बलिया। यह जो हमारे बनारस जौनपुर गाजीपुर आजमगढ़ मऊ बलिया यह कंप्लीट हो जाने के बाद फिर आप गोरखपुर देवरिया बस्ती, गोरखपुर देवरिया बस्ती, गोरखपुर देवरिया बस्ती, इन्हें फिर से लर्न कीजिए गोरखपुर देवरिया बस्ती। तो यहाँ पर हमारा तीन का पेयर हो गया। आ, उसके बाद हम लर्न करेंगे शाहाबाद चंपारण सारण, शाहाबाद चंपारण सारण, शाहाबाद चंपारण सारण। तो यहाँ पर यह हमारे क्षेत्र जो है वो ईजिली लर्न हो जाएंगे। जैसे कि एक बार फिर पढ़ लेते हैं, बनारस जौनपुर गाजीपुर, आजमगढ़ मऊ बलिया, गोरखपुर देवरिया बस्ती, शाहाबाद चंपारण सारण। तो यहाँ पर जो है हमारी भोजपुरी हिंदी बोली जाती है। इसकी जो उपबोलियाँ हैं वह कौन सी है? बनारसी, नगपुरिया, थारू, बंगरही। कौन कौन सी? बनारसी, नगपुरिया, थारू, बंगरही। बनारसी, नगपुरिया, थारू और बंगरही, यह जो है वो इसकी उपबोलियाँ हैं। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं हमारी भोजपुरी हिंदी। भोजपुरी हिंदी सबसे अधिक बोले जाने वाली हिंदी, सबसे अधिक बोली जाने वाली बोली जो है हिंदी में वो भोजपुरी है। क्षेत्र कौन कौन से हैं? बनारस, जौनपुर, गाजीपुर, आजमगढ़, मऊ, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, बस्ती, शाहाबाद, चंपारण और सारण। इसके बाद जो उपबोलियां हैं, उपबोलियां कौन सी हैं दोस्तों? बनारसी, नागपुरिया, थारू, बंगरही आदि जो है वो इसकी उपबोलियां मानी गई हैं। अब आते हैं हम अपनी मगही भाषा पर। किस पर दोस्तों? मगही भाषा। तो मगही भाषा को हम देख लेते हैं। मगही जो है वो मगध राज्य के केंद्र पटना व उसके आसपास क्षेत्र में बोली जाती है। जो हमारे मगध राज्य का केंद्र था पहले वो क्या था? पटना था दोस्तों। क्या था? पटना। तो जो मगही भाषा है वह पटना और उसके जो पटना का जो आसपास का एरिया लगा हुआ है वहाँ पर जो है यह भाषा बोली जाती है। कौन सी? मगही भाषा। क्षेत्र देख लेते हैं, जैसे गया का एरिया हो गया, पलामू हो गया, हजारीबाग, मुंगेर, भागलपुर आदि। कौन कौन से एरिया? गया, पला, पलामू, हजारीबाग, मुंगेर और भागलपुर, इन सभी क्षेत्रों में जो है वो कौन सी भाषा बोली जाती है? मगही भाषा बोली जाती है। एक बार मही, मगही भाषा को फिर से पढ़ लेते हैं। और यह किस लिपि में लिखी जाती है? कैथी और नागरी लिपि में भी लिखी जाती है। हमारी जो मगही भाषा है वो कैथी और नागपुर लिपि में भी हम इसे लिखते हैं। फिर से रिपीट कर लेते हैं दोस्तों जल्दी। मगही जो है वो पटना और उसके आसपास के क्षेत्रों में बोली जाती है। इसके क्षेत्र कौन कौन से हैं? यहाँ पर दिया गया है गया, पलामू, हजारीबाग, मुंगेर, भागलपुर। एक बार फिर से पढ़ लीजिए, गया, पलामू, हजारीबाग, मुंगेर, भागलपुर। तो इन सब एरिया में बोली जाती है। और साथ ही साथ दोस्तों यह जो है वह कैथी या नागरी लिपि में भी लिखी जाती है। अगर आपसे पूछा जाए मगही किन दो लिपियों में लिखी जाती है तो कैथी और नागरी लिपि आपका आंसर होना चाहिए। तो यहाँ पर जो है हमारी मगही कंप्लीट होती है। अब आइए हम देख लेते हैं मैथिली।
मैथिली जो है वो हिंदी व बांग्ला की शाही स्थली मानी गई है। किस किस की? हिंदी व बांग्ला भाषा की जो है हमारी मैथिली जो है वो शाही स्थली मानी गई है। इसके क्षेत्र देख लेते हैं दोस्तों। इसके जो क्षेत्र हैं वो है दरभंगा, मुजफ्फरनगर, पूर्णिया, मुंगेर। कौन कौन से दोस्तों? दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, मुंगेर इत्यादि में जो है मैथिली भाषा बोली जाती है। आ, इसकी जो उपबोली है वो है छिकादिकी। क्या है दोस्तों? छिकादिकी। एक बार फिर से देख लीजिए, छिकादिकी। मैथिली जो है आ, वो कोकिला विद्यापति। तो एक बार फिर से अपनी मैथिली को देख लेते हैं कि यह इसका क्षेत्र क्या है और यह यह इसकी उपबोलियाँ क्या हैं। तो जैसे हमने देखा कि हिंदी व बांग्ला की शाही स्थली जो है मैथिली भाषा को माना गया है। उसके बाद जो हमारे इसके क्षेत्र हैं वो हैं दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, मुंगेर। कौन कौन से? दरभंगा, मुजफ्फरपुर, आप दो लाइन कर लीजिए, दो का पेयर बना के कि दरभंगा, मुजफ्फरपुर यह साथ में हो गए। उसके बाद जो है हमारी पूर्णिया और मुंगेर साथ में हो गए। उसके बाद जो हमारी उपबोली है वो है चिकादिकी। कौन सी है? चिकादिकी। और मैथिली में जो एक चीज़ लिखी है वो क्या है? कोकला विद्यापति। क्या है दोस्तों? कोकला विद्यापति। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि हमारी जो जितनी बोलियाँ और उपबोलियाँ और उनके क्षेत्र थे वह सब हमने जो हमारे एग्जाम ओरिएंटेड है वह सारे ही कवर कर लिए हैं। यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट हम लोग कह सकते हैं कि अगर किसी एग्जाम में इस चैप्टर से क्वेश्चन बनता है तो यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर जो है हमारी हिंदी भाषा का विकास की जो हमने थोड़ी बहुत थ्योरी देखी या फिर जो हमारे एग्जाम ओरिएंटेड पॉइंट थे वो हमने देख लिए। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम इसे राजभाषा के तौर पर और देख लेंगे दोस्तों, और उसके बाद जो है हमारी हिंदी भाषा का विकास यहाँ पर फिनिश हो जाएगा। और जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा वो होगा दोस्तों वर्णमाला। तो दोस्तों अगर आपको कहीं भी डाउट होता है, हम आपसे पहले भी कह चुके हैं दोस्तों कि अगर आपको कहीं भी समझने में दिक्कत आ रही है, आपको कोई डाउट आ रहा है, तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए, ताकि हमें भी लगेगा दोस्तों कि आप जो है हमारे एक्सप्लेनेशन को अच्छे से समझ पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे हैं, या आप हमारे साथ मेहनत कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं दोस्तों। तो जो लोग हिंदी पढ़ना चाहते हैं और जो लोग अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, लॉकडाउन की वजह से दोस्तों बहुत से जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन हो सकते हैं, लेकिन आप ये मत सोचिए कि अभी जो है वो एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया तो हमें नहीं पढ़ना है। दोस्तों यही सही टाइम है आपके पढ़ने के लिए। अगर इस टाइम में आपने पढ़ लिया तो जैसे ही आपकी वैकेंसी आएंगी आप फॉर्म फिल करेंगे और एग्ज़ाम देंगे, और आपकी प्रिपरेशन अगर बहुत अच्छी होगी तो आप हंड्रेड परसेंट उस एग्ज़ाम को दोस्तों क्वालिफाई कर जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों जो लोग हिंदी पढ़ना चाहते हैं तो उनके साथ हमारे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। हम उनके लिए एकदम स्टार्टिंग से ही लेकर आए हैं। और अगर आपको दोस्तों हमारी मेहनत पसंद आ रही है, हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है और साथ ही साथ हमारा एक्सप्लेनेशन भी पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हमारे वीडियोज़ को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करना आप ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much guys.